om shanti. यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 23 march 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, न्यारेपन की अवस्था द्वारा पास विद ऑनर का सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाले अशरीरी भव। आज अशरीरी पिता परमात्मा निराकार, हम निराकार आत्माओं को अशरीरी भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, न्यारेपन की अवस्था द्वारा पास विद ऑनर बनने वाले, पास विद ऑनर का सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाले अशरीरी भव। डिटेल में बाबा बोले, पास विद ऑनर का सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए मुख और मन दोनों की आवाज से परे शांत स्वरूप की स्थिति में स्थित होने का अभ्यास चाहिए। पास विद ऑनर का सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए मुख और मन दोनों की आवाज से परे शांत स्वरूप स्थिति में स्थित होने का अभ्यास चाहिए। आत्मा शांति के सागर में समा जाए। अर्थात बाबा हम बच्चों को आज पास विद ऑनर का सर्टिफिकेट लेने की सहज युक्ति बता रहे हैं कि तुम बच्चों को यदि अशरीरी बनना है तो मन और मुख की आवाज से परे होने का अभ्यास करो। अर्थात निसंकल्प निर्विकल्प स्थिति में स्थित हो। एक पिता परमात्मा निराकार, दूजा ना कोई। तो उस पिता निराकार परमात्मा से हमें बात करना है, उसका मनन चिंतन, उसकी याद की लगन में मगन रहना है। तो उसी पिता के समान हमको निरसंकल्प शांत स्वरूप स्थिति में स्थित होना है, जिसकी युक्ति बाबा सदा बताते, मन और बुद्धि में एकाग्रता की शक्ति भर लो। एक पिता परमात्मा पर मन और बुद्धि एकाग्र कर लो, उस पिता शांति के सागर की गहराइयों में समा जाओ। तो बाबा से रूह रिहान करने के लिए निर्विकल्प निरसंकल्प स्थिति का अभ्यास करना है। एकांत में बैठकर एकाग्रता की शक्ति से अपने मन और बुद्धि को उस पिता परमात्मा पर एकाग्र करना है।
बिंदु स्वरूप पिता को याद रख, खुद को बिंदु स्थिति में स्थित कर, उस बिंदु पिता में समा जाना। यही निर्विकल्प, निसंकल्प, शांत स्वरूप और पिता समान अशरीरी अवस्था है। तो न्यारा प्यारा बनने के लिए बाबा हमें युक्ति देते कि न्यारा प्यारा बनने के लिए सारे हद के किनारों से किनारा कर लो। देह से, देह के बंधन से, देह के संबंध से, कर्मों के बंधन से। जब तुम खुद को न्यारा अनुभव करोगे, मुक्त अनुभव करोगे, तभी अशरीरी अवस्था में स्थित हो सकोगे। उस पिता परमात्मा बिंदु स्वरूप के समान बन उस पिता परमात्मा सागर की गहराइयों में समा सकोगे। आगे बाबा बोले, यह स्वीट साइलेंस की अनुभूति बहुत प्रिय लगती है। तन और मन को आराम मिल जाता है। अंत में यह अशरीरी बनने का अभ्यास ही काम में आता है। शरीर का कोई भी खेल चल रहा है, अशरीरी बन साक्षी न्यारा हो, अपने शरीर का पार्ट देखें तो यही अवस्था अंत में विजयी बना देगी। अर्थात बाबा अशरीरी बनने की एक और सहज युक्ति बताते, साक्षी बन जाओ। खुद के शरीर से, कर्मेंद्रियों से कर्म कराओ, तब भी साक्षी होकर अपने शरीर को देखो। न्यारी और प्यारी अवस्था का अभ्यास करने के लिए साक्षी दृष्टा की सीट पर सेट हो जाओ। ड्रामा के हर सीन को देखो, हर आत्मा के पार्ट को देखो और साथ में खुद के भी पार्ट को देखो। यह स्थिति तुम्हें साइलेंस, स्वीट साइलेंस का अनुभव कराएगी और अंत में पास विद ऑनर का सर्टिफिकेट अर्थात विजयी बना देगी। तो अशरीरी बनने के लिए बाबा की युक्ति स्वीट साइलेंस अवस्था को बढ़ाना है। सर्टिफिकेट लेने के लिए मुख और मन की आवाज से परे होना है। खुद को सर्व बंधन से, देह से, देह के संबंध से न्यारा बनाकर उस पिता परमात्मा की याद की लगन में मगन रहना है। स्लोगन में बाबा बोले, सर्व गुणों व शक्तियों का अधिकार प्राप्त करने के लिए आज्ञाकारी बनो।
सर्व गुणों व शक्तियों का अधिकार प्राप्त करने के लिए आज्ञाकारी बनो। हम देखते हैं स्थूल में भी जो बच्चे अपने पिता की श्रीमत पर चलते हैं, आज्ञा का पालन करते हैं, उसे पिता अपना वारिस बनाते हैं। ऐसे ही निराकार पिता परमात्मा हम आत्माओं को अपने पूरे पूरे वर्षे का अधिकारी बनाने के लिए श्रीमत देते हैं। उस श्रीमत को एक्यूरेट फॉलो करना ही पिता परमात्मा के गुण ज्ञान तथा शक्तियों का अधिकार प्राप्त करने की युक्ति है। आज बाबा ने महावाक्य में जो सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, कोई भी कर्म विकर्म ना बने, इसकी पूरी संभाल करनी है। कदम कदम पर बाप की श्रीमत लेकर कर्म में आना है। मीठे बच्चे, कोई भी कर्म विकर्म ना बने, इसकी पूरी संभाल करनी है। कदम कदम पर बाप की श्रीमत लेकर कर्म में आना है। प्रश्न किया बाबा ने, विकर्मों से कौन बच सकते हैं? बाप की सहायता किन्हें मिलती है? विकर्मों से कौन बच सकते हैं? बाप की सहायता किसे मिलती है? उत्तर में बाबा बोले, जो बाप से सदा सच्चे रहते हैं, प्रतिज्ञा कर विकारों का दान देकर वारिस वापिस लेने का संकल्प नहीं करते, वह विकर्मों से बच जाते हैं। जो बाप से सदा सच्चे रहते हैं, प्रतिज्ञा कर विकारों का दान देकर वापिस लेने का संकल्प नहीं करते, वह विकर्मों से बच जाते हैं। बाप की सहायता उन्हें मिलती जो कर्म विकर्म बनने से पहले राय ले लेते हैं, साकार को अपना सच्चा सच्चा समाचार बताते हैं। बाबा कहते, बच्चे सर्जन के आगे कभी अपनी बीमारी छिपाना नहीं। पापों को छिपाएंगे तो वृद्धि होती रहेगी, पद भी भ्रष्ट हो जाएगा, सजाएं भी खानी पड़ेंगी। गीत सुनाया बाबा ने, बचपन के दिन भुलाना देना, आज हंसाया कल रुलाना देना। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा बोले, पहला पॉइंट, देह अभिमान में आकर कभी भी विकारों के फंदे में नहीं फंसना है। कर्म विकर्म ना बने, इसलिए कर्म के पहले बाप से राय लेनी है।
पहला पॉइंट, देह अभिमान में आकर कभी भी विकारों के फंदे में नहीं फंसना है, कर्म विकर्म ना बने, इसलिए कर्म के पहले बाप से राय लेनी है। दूसरा पॉइंट बाबा बोले, माँ बाप को फॉलो करना है, ऊंच पद के लिए संपूर्ण पावन जरूर बनना है। माँ बाप को फॉलो करना है, ऊंच पद के लिए संपूर्ण पावन बनना है। आज बाबा ने महावाक्य में मातेश्वरी जगतम्बा जी के अनमोल महावाक्य सुनाए, जिसमें मातेश्वरी ने अटेंशन खिंचवाया, सृष्टि पर कभी प्रलय नहीं होती, सृष्टि पर कभी प्रलय होती नहीं, सृष्टि पर प्रलय कभी होती नहीं। अब यह जो मनुष्य समझ बैठे हैं कि इसी सृष्टि पर कोई समय प्रलय अवश्य होती है, वो प्रलय तो ऐसे ही समझते हैं। अब प्रलय का मतलब है सृष्टि पर जलमय हो जाना। नई सृष्टि की स्थापना होती है, जिस नई सृष्टि की शुरुआत दिखाते हैं। कैसे सृष्टि के आदि में श्री कृष्ण देवता पीपल के पत्ते पर अंगूठा चूसते सृष्टि में पधारे हैं, फिर ऐसे ही सृष्टि की उत्पत्ति शुरू होती है। अब यह विवेक चलाने की बात है। जब अपन अर्थात हम कहते हैं प्रलय का अर्थ है जलमय, तो इसका मतलब है कि एक भी सृष्टि पर ना रहे। मनुष्य यह नहीं जानते कि प्रलय का मतलब क्या है। प्रलय का यथार्थ यही मतलब है कि सृष्टि पर जो इतनी अपवित्रता होने कारण सृष्टि दुखी हो पड़ी है, उस अपवित्रता की प्रलय हो जाती है और सृष्टि पवित्र बन जाती है। गोया तमोगुणी सृष्टि बदलकर सतोगुणी सृष्टि बन जाती है। तो इसका मतलब है सृष्टि पर प्रलय नहीं होती, मगर सृष्टि पर आसुरी अवगुणों की प्रलय होती है, बाकी कोई मनुष्य की प्रलय नहीं होती। अगर सृष्टि प्रलय हो जाती तो फिर गीता में भगवान ने जो कहा है कि सृष्टि अनादि चली आती है, तो क्या यह भगवानुवाद झूठा कहेंगे? बाकी इतना जरूर है कि पुरानी दुनिया अर्थात तमोगुणी सृष्टि का विनाश हो, फिर नई सतोगुणी दुनिया की स्थापना होती है।
तो विनाश और स्थापना का कार्य दोनों इकट्ठा चलता आता है। ऐसे नहीं कहेंगे कि सृष्टि प्रलय हो जाती है, इस ही सृष्टि पर स्वर्ग और नरक की स्थापना होती है। बल्कि जब स्वर्ग है तो नरक नहीं है, जब नरक है तो स्वर्ग नहीं है। स्वर्ग कहते हैं जहां पवित्र देवी देवताओं का निवास स्थान है, और नरक कहते हैं मृत्यु लोक को जहां अपवित्र मनुष्य आत्माओं का निवास स्थान है। मानो अपवित्रता की प्रलय हो जाती है। तो ये थे मम्मा के महावाक्य। अच्छा, om shanti.